Hello everyone, welcome to Genique Education. RSMSSB 2018 के लिए आप सभी को ढेर सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएं कि आप लोग इस एग्ज़ाम को क्रैक करके एक अच्छी रैंक प्राप्त करने वाले हो, अच्छी रैंक पर पहुंचने वाले हो। लेकिन उससे पहले आपको जो दो तीन चीज़ें चीज़ें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ उनको थोड़ा ध्यान रखना। सबसे पहली चीज़ है पेशेंस। हर एक क्वेश्चन को बड़े धैर्यपूर्वक पढ़ना है, बहुत ही सावधानी से पढ़ना है ताकि आप रॉन्ग क्वेश्चन की तरफ ना भागें। और क्वेश्चन में देख लीजिएगा, कई बार ऐसा होता है ऑप्शन हमेशा जो गलतियां होती हैं वो अपोजिट वाले क्वेश्चंस में ज़्यादातर हम लोग करते हैं कि ऊपर से नीचे की तरफ, मान लो फॉर एग्जांपल सहवाग वाला जो क्वेश्चन है उसमें आप देख देख लीजिएगा कि ऐसा ना हो कि एस ऊपर लिखा हो जी नीचे लिख दिया, उल्टा कर दें। तो बड़ा सावधानी से इस तरीके के क्वेश्चन का आंसर देना है। यानी कि मैं किसका आंसर बता रहा था, सॉइल का जो क्वेश्चन है सहवाग जिसकी ट्रिक है, ठीक है। तो आपको क्या करना क्या है कि नेगेटिव मार्किंग से बचना है, इस तरीके से आपको क्वेश्चन को हैंडल करना है। यानी कि और वो किससे होगा, पेशेंस से होगा, और दूसरी चीज़ टाइम मैनेजमेंट से होगा। दस मॉक टेस्ट करने के बाद में टाइम मैनेजमेंट की बात करना अब मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा एक वैल्यूएबल पॉइंट है, क्योंकि अब दस मॉक टेस्ट दे लिए होंगे तो टाइम मैनेज करना सीख चुके होंगे कि एक सौ बीस के एक सौ बीस क्वेश्चन को कैसे पढ़ना है और आंसर करना है, ठीक है। देखो एक और चीज़, टेक्निकल वाला पार्ट जो है वो एकदम श्योर है कि वहाँ आपका सिलेक्शन होगा और वहीं से आपको, ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि नॉन टेक सिलेक्शन हुआ, सिलेक्शन का मतलब होता है कि अस्सी जो क्वेश्चन आपके हैं टेक्निकल के वो क्वेश्चन फिक्स हैं कि ये सब्जेक्ट से यहाँ से इस चैप्टर से क्वेश्चन आते हैं। लेकिन नॉन टेक्निकल एकदम बहुत ज़्यादा ब्रॉड है, तो उसमें से जो पढ़े हुए क्वेश्चन है आपके राजस्थान जीके के वो सेम वही होंगे जो आपने पढ़े हैं या नहीं होंगे वो मैं भी नहीं कह सकता और आप भी। इसलिए टेक्निकल के ऊपर एकदम श्योर करके जाइए कि हाँ ये क्वेश्चन मैं ज़्यादा से ज़्यादा करूँगा, और नॉन टेक्निकल वाले क्वेश्चन को उन्हीं को टच करिएगा जिन क्वेश्चन को आपको अच्छे से आते, जो क्वेश्चन आपको अच्छे से आते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़, राजस्थान में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, बार बार इस चीज़ को इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि तबीयत खराब होने में देर नहीं लगती इस तरीके के धूप और टेम्परेचर के अंदर। तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि टेम्परेचर जो है भाई वो नॉर्मल रहे तो ज़्यादा बेहतर है कि आपकी बॉडी का टेम्परेचर वो कैसे होगा, पानी पीने से होगा। और कोशिश करें कि धूप में ज़्यादा ट्रैवलिंग से बचें, घूमने फिरने वाले शौक मत करो कि मान लो एक दिन पहले आप दो दिन पहले पहुंच चुके हो राजस्थान जयपुर के अंदर, तो आप घूमने में लगे हुए हो तो वो मत करना भाई, रिवीजन करना अपने एक जगह पर बैठकर, क्योंकि एक दिन में भी क्या मुश्किल से दस मिनट लगेंगे तबीयत खराब होने में। तो वो चीज़ें थोड़ी सी ध्यान रखिए। हमारी पूरी टीम ने आपके लिए बेस्ट एफर्ट्स किए हैं और आप सभी को एकदम बेस्ट ऑफ लक हम लोग इसलिए बोल रहे हैं कि आप लोगों को ये लक के साथ साथ मैं तो कहूँगा कि इस जगह पे लक तो काम करेगा, लेकिन आगे मेहनत असली तरीके से काम करने वाली। पूरी टीम ने बहुत एफर्ट्स दिए हैं, लाइव सेशंस के फॉर्म में, आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में, साथ ही साथ आपको मॉक टेस्ट बना के भी दिए हैं। सारी फैकल्टी ने हमने मिलके आपके लिए मॉक टेस्ट प्रिपेयर करे हैं हर एक चीज़ में, यानी कि सुपर फास्ट रिवीजन। शुरू से अगर मैं बात करूँ तो देखो हमने जब शुरू किया था पूरा परफॉर्मा आपको एक स्ट्रैटेजी बताई, स्ट्रैटेजी के बाद में आपको वीडियो कोर्स हमने लॉन्च किया, वीडियो कोर्स में साथ में आपको लाइव सेशन था, तो पूरी क्लासेस आपको लाइव मिली। लास्ट में टाइम को देखते हुए हमने एक दो सब्जेक्ट्स को आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में दिया, वो कि बहुत अच्छी रिकॉर्डेड फॉर्म में थी, ठीक है, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। ऑटो कैड तक को हमने कवर किया, ऑटो कैड, इंजीनियरिंग ड्राइंग, और नॉन टेक में जो नए पार्ट ऐड हुए।
या टेक्निकल में जो नए पार्ट ऐड हुए, हमने उनका भी आपको कंटेंट प्रोवाइड कराया, पढ़ाया भी और आपको कोर्स यानी कि उसके रिगार्डिंग हमने वीओडी कोर्सेज भी आपको प्रोवाइड कराए। तो हमारी तरफ से जितनी एफर्ट्सलेस आपके लिए तैयारी करवाई गई है, आपको भी इस तरीके से फुल एफर्ट डालने हैं अपने इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए और किसी भी हालत में छोड़ के नहीं आना है, ठीक है। क्योंकि आप लोगों ने बहुत मेहनत करी, तीन से चार महीने आप लोग भी लगे हुए हो। मैंने देखता रहा हूँ टेलीग्राम जो पेड स्टूडेंट वाला जो चैनल है उसके ऊपर आप लोग बहुत एक्टिव हो, बहुत ज़्यादा एक्टिव हो, बहुत ज़्यादा आपने मेहनत करी है। तो आप लोग डिज़र्व करते हैं इस सीट पर, इस पोस्ट पर पहुँचना। तो आप लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करी है, तो उसको एक बार रिजल्ट के फॉर्म में भी मैं आपके लिए देखना चाहता हूँ। और मैं चाहता हूँ कि आप सभी का जो फोटो है वो हमारी सक्सेस वॉल के ऊपर लगे और हम साथ में आपका इंटरव्यू भी लें, ठीक है। तो आप सभी को वापस से मेरी तरफ से और जेनिक की पूरी टीम की तरफ से, civil engineering चाहे वो पूरी जेनिक की जो टेक्निकल नॉन टेक्निकल टीम है, उन सभी की तरफ से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। आप इस एग्ज़ाम की ऊंचाइयों तक पहुंचें और इस एग्ज़ाम को क्रैक करके अपने और अपने घर वालों का जो सपना है वो पूरा करें। तो हम लोग वापस बात करेंगे जब हम लोग इस एग्ज़ाम को देके आ जाएंगे और मैं आपसे बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा कि क्या-क्या आपकी गलतियां रहीं और क्या आपको गलतियां करने से बच सकते थे, किसकी क्या मिस्टेक्स रह गई, किसके कितने मार्क्स आ रहे हैं, सारी चीज़ों के बारे में आपसे बात करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much, take care and all the best guys. Best करके आना, एग्जाम को फोड़ के आना।